दोस्तों, स्क्रीन पे आपको ये जो table दिखाई दे रहा है, इस table को मैंने Ms word application की मदद से डिजाइन किया हूँ। देखिए दोस्तों, यहाँ पर स्क्रीन पे आपको दिखाई दे रहा है, मैं थोड़ा सा आप लोगों को जूम करके दिखा रहा हूँ। देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपको स्क्रीन पे दिखाई देगा, ये दोनों सेल देखो मैंने एक जगह पे मार्च किया हूँ। जैसे कि यहाँ पर लाइनिंग है, लेकिन यहाँ पर मैंने लाइनिंग को हटा दिया, ठीक है ना, एक साथ में मार्च कर चुका हूँ। उसके बाद मैं आप लोगों को और भी दिखा रहा हूँ। देखिए दोस्तों, यहाँ पर भी मैंने मार्च करके रखा हूँ, ठीक है ना। अब मैं आप लोगों को और भी एक चीज़ दिखा रहा हूँ। देखिए दोस्तों, यहाँ पर ये जो साइडिंग का बॉक्स है, यहाँ पर साइड में ये जो दोनों बॉक्स है, बीच वाले बॉक्स के कंपैरिजन में थोड़ा सा बड़ा है, आपको स्क्रीन पे अच्छे से दिखाई दे रहा है। तो कैसे मैंने साइड वाले बॉक्स को बीच वाले बॉक्स के कंपैरिजन में बड़ा किया और एक साथ में दो सेल को कैसे मर्ज किया, तो मैं आप लोगों के सामने हर एक step step by step detail में Ms word application के अंदर दिखाने वाला हूं। तो चलिए मैं आप लोग को Ms word application में लेके चलता हूं। देखिए दोस्तों, जैसे कि आपको स्क्रीन पे यहाँ पर Ms word application दिखाई दे रहा है, तो मैं इस Ms word के ऊपर क्लिक कर रहा हूँ। Ms word के ऊपर क्लिक कर लेने के बाद सबसे पहले आपको table डिजाइन करने के लिए एक पेज को इंसर्ट करने की जरूरत पड़ेगा। तो यहाँ पर मैं प्लस वाला आइकन पे क्लिक करके एक table को इंसर्ट कर लेता हूँ। देखो प्लस वाला आइकन पे क्लिक कर दिया, उसके बाद यहाँ पर ब्लैंक डॉक्यूमेंट दिखाई दे रहा है, तो मैं यहाँ पर क्लिक करके ब्लैंक डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट कर लेता हूँ। सिलेक्ट कर लेने के बाद सबसे पहले मैं यहाँ पर एक बार क्लिक करूँगा। क्लियर, देखो यहाँ पर क्लिक कर दिया, उसके बाद मेरे सामने कुछ इस टाइप का पेज दिखाई दे रहा है। देखो ये बिल्कुल ब्लैंक है, तो इस पेज के अंदर ही आपको table डिजाइन करना है। तो आइए मैं आप लोगों को फुल प्रोसेस दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों, table को डिजाइन करने के लिए यहाँ पर ए वाला आइकॉन के ऊपर एक बार क्लिक कर लेना है। यहाँ पर क्लिक कर लेने के बाद यहाँ पर होम बटन पर आपको क्लिक करना है एक बार। मैं होम बटन पे क्लिक कर रहा हूँ। होम बटन पे क्लिक करने के बाद देखो यहाँ पर इंसर्ट वाला सेक्शन दिखाई दे रहा है, तो मैं इंसर्ट वाला सेक्शन पे क्लिक कर रहा हूँ। देखो इंसर्ट वाला सेक्शन पे क्लिक कर दिया, उसके बाद बहुत सारे ऑप्शंस निकल के आ चुका है। एंड देखो यहाँ पर मुझे एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है, table. क्लियर, तो मुझे इस table वाला सेक्शन पे क्लिक कर लेना है। देखो table वाला सेक्शन पे जैसे ही क्लिक कर दिया तो मेरे स्क्रीन पे यहाँ पर table आ चुका है। अब मैं एक बार बैक बटन पे क्लिक कर रहा हूँ। देखो क्लिक कर दिया, उसके बाद मेरे सामने यहाँ पर ये वाला table दिखाई दे रहा है। अब देखो आपको यहाँ पर थ्री रॉ एंड थ्री कॉलम दिखाई दे रहे हैं। मैं आप लोगों को जूम करके दिखा रहा हूँ, शायद छोटा दिखाई दे रहा है, देखो दिखाई दे रहा है ना। अब मान लो कि आपको रॉ भी बनाना है और कॉलम भी बनाना है, तो आपको क्या करना है उसके लिए आपको इस table के ऊपर जस्ट एक बार क्लिक करना है, मतलब क्लिक करके रखना table के अंदर कहीं पर भी, ठीक है ना, table के बाहर नहीं क्लिक करना है, table के ऊपर ही क्लिक करके रखना है। क्लिक कर लेने के बाद देखो यहाँ पर नीचे आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, ए वाला ऑप्शन। तो आप ए वाला ऑप्शन के ऊपर एक बार जैसे ही क्लिक करोगे तो नीचे का आपका लाइनिंग बढ़ जाएगा। देखो मैं एक बार क्लिक कर रहा हूँ, देखो एक लाइन बढ़ चुका है। फिर से एक बार क्लिक कर रहा हूँ, फिर से एक लाइन बढ़ गया, फिर से क्लिक कर रहा हूँ, फिर से बढ़ गया, फिर से क्लिक कर रहा हूँ, फिर से बढ़ गया। तो इसी तरह से आप बार बार क्लिक करके आप बार बार नीचे की तरफ लाइन बढ़ा सकते हो, समझ गए ना। आप मान लो कि आपको साइड में लाइन बढ़ाना है, ठीक है ना, यहाँ पर देखो एक दो और तीन लाइनिंग है टोटल, तो आपको साइड में लाइनिंग बढ़ाना है। तो साइड में लाइनिंग बढ़ाने के लिए क्या करना है, आपको table के ऊपर जस्ट कहीं पर भी एक बार क्लिक करके रखना है। उसके बाद देखो यहाँ पर आपको ये वाला सेक्शन दिखाई दे रहा है, ये वाला ऑप्शन, ठीक है। तो इस ऑप्शन के ऊपर एक बार क्लिक कर लेना है।
तो देखो मैंने जैसे ही इस ऑप्शन के ऊपर क्लिक करूँगा एक बार, देखो एक लाइन बढ़ चुका है। फिर से एक बार क्लिक करना है तो देखो यहाँ पर यहाँ पर दिखाई दे रहा है ये वाला ऑप्शन, मतलब ये दोनों ऑप्शन में से किसी भी एक ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना आपका बढ़ जाएगा। तो मैं किसी भी एक ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर रहा हूँ, देखो यहाँ पर ये वाला ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर दिया, यहाँ पर ये वाला ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर दिया, तो मेरा ऑलरेडी बढ़ना स्टार्ट हो चुका है, समझ गया ना। तो फिर से एक बार क्लिक कर रहा हूँ, देखो फिर बढ़ गया। तो इसी तरह से आप भी बढ़ा सकते हो। अब देखो यहाँ पर तो ये वाला लाइनिंग आ चुका है, ये वाला table हो चुका है, लेकिन table बहुत ही छोटा दिखाई दे रहा है, इसको बड़ा कैसे करना है। तो table को बड़ा करने के लिए देखो यहाँ पर कॉर्नर में एक आइकॉन दिखाई दे रहा है, तो आप table के ऊपर जैसे ही एक बार क्लिक करके रखोगे, जस्ट एक बार आपको table पे क्लिक करना है। देखो table के अंदर क्लिक किया हुआ है, देखो यहाँ पर कॉर्नर में आपको ये वाला आइकॉन दिखाई दे रहा है। देखो तो इस आइकन के ऊपर एक बार लॉन्ग प्रेस थोड़ा सा करना है और नीचे की तरफ खींचना है। देखो मैं उंगली से लॉन्ग प्रेस किया और नीचे की तरफ खींच रहा हूँ, देखो देखो लाइनिंग बढ़ चुका है। फिर से मैं यहाँ पर लॉन्ग प्रेस किया और नीचे की तरफ थोड़ा सा खींच रहा हूँ, देखो बढ़ गया। इसी तरह से आपको भी रॉ कॉलम बढ़ाना है एंड बॉक्स का साइज बढ़ाना है। आप मान लो कि आप कुछ एक्स्ट्रा रो ले लिया, एक्स्ट्रा कॉलम ले लिया, ठीक है, तो इसको थोड़ा सा कम करना है, मतलब डिलीट करना है। डिलीट कैसे करोगे, मैं मान के चलता हूँ यहाँ पर मेरा एक्स्ट्रा ए वाला लाइन आ चुका है, ठीक है ना, नीचे वाला लाइन को मुझे डिलीट करना है। तो यहाँ पर इस लाइन के ऊपर बॉक्स के अंदर एक बार क्लिक करना है, उसके बाद लॉन्ग प्रेस करके एक बार सिलेक्ट कर लेना है, जैसे कि यहाँ पर मेरा सिलेक्ट किया हुआ है। अब इसको खींच के आपको पूरा लाइन को सिलेक्ट कर लेना है, देखो यहाँ पर इस तरह से, समझ गए ना। आप जैसे ही पूरा लाइन को सिलेक्ट कर लोगे उसके बाद यहाँ पर एक डिलीट वाला आइकॉन दिखाई देगा, आपको इस डिलीट वाला सेक्शन पे क्लिक करना है। देखो यहाँ पर एक बार क्लिक कर दिया तो मेरा डिलीट हो चुका है, समझ गया ना। अब मान लो कि आपका यहाँ पर ये वाला साइड वाला लाइन एक्स्ट्रा हो चुका है, तो आपको क्या करना है, इसके ऊपर एक बार क्लिक करना है, उसके बाद डबल क्लिक करना है, देखो सिलेक्ट हो गया। उसके बाद एक साइड में खींच के आपको नीचे की तरफ लेके जाना है उंगली से, पूरा जैसे ही सिलेक्ट करोगे लाइन तो आपके सामने ये वाला डिलीट वाला आइकॉन आ जाएगा। आप डिलीट वाला सेक्शन पे क्लिक करके आप डिलीट कर सकते हो, देखो डिलीट हो चुका है, समझ गए ना। अब मुझे और भी table का साइज थोड़ा सा बढ़ाना है तो मैं यहाँ पर खींच के यहाँ पर लेके आ रहा हूँ, ठीक है। देखो इस तरह से लॉन्ग प्रेस करके खींच के मैंने बड़ा कर दिया, समझ गया ना। आप देखो ये जो table है, table पेज के मिडिल में बिल्कुल नहीं है, मतलब थोड़ा सा साइड में है, तो इसको मिडिल में कैसे करना है, मिडिल में करने के लिए यहाँ पर ए वाला आइकॉन के ऊपर क्लिक करना है, ठीक है ना। देखो यहाँ पर मैंने क्लिक कर दिया और खींच के आप मिडिल में ला सकते हो, देखो इस तरह से, समझ गए ना। आप मुझे करना क्या है, मान लो कि ये वाला जो सेल है ये थोड़ा सा बड़ा है, इसको थोड़ा सा छोटा करना है। तो छोटा करने के लिए क्या करना है, एक सेल के ऊपर दो क्लिक करना है। देखो मैंने डबल क्लिक कर दिया, सिलेक्ट हो चुका है। उसके बाद खींच के नीचे की तरफ लेके आ गया, ठीक है। उसके बाद देखो यहाँ पर ऊपर में मुझे ये वाला आइकॉन दिखाई दे रहा है, तो इसके ऊपर क्लिक करके आपको साइड में लेके जाना है। जैसे मैं आप लोगों को दिख रहा हूँ, देखो इसके ऊपर क्लिक कर दिया और साइड में ऐसे आ रहा हूँ, ठीक है ना। तो आपको जितना करना है छोटा बड़ा उतना कर सकते हो। मान लो कि मैं इतना करना है मुझे, तो मैंने इतना कर लिया, देखो हो गया ना। अब इस सेल को भी मुझे छोटा करना है, तो देखो इस सेल को पूरा को सिलेक्ट कर लिया, उसके बाद उस इक्वल टू वाला सेक्शन पे क्लिक कर दिया, व्हाइट वाला सेक्शन पे, और खींच के इस तरह से मैं लेके आ रहा हूँ, समझ गया। उसके बाद इसके ऊपर भी दो क्लिक करना है, उसके बाद नीचे की तरफ खींच के पूरा को सिलेक्ट करना है और इस तरह से साइड में लेके आ जाना है। उसके बाद इसके ऊपर भी क्लिक करना है, पूरा को सिलेक्ट करना है और मुझे साइड में लेके आना है, देखो इस तरह से हो गया ना।
तो इसी तरह से आप छोटा बड़ा कर सकते हो, समझ गया। आप मान लो कि मुझे यहाँ पर जो सेल्स दिखाई दे रहा है तो इन दोनों सेल्स को एक जगह पे मार्ज करना है और इन दोनों सेल्स को एक जगह पे मार्ज करना है। तो मार्ज करने के लिए आपको एक सेल के ऊपर डबल क्लिक करना है। देखो मैंने डबल क्लिक किया, उसके बाद दोनों सेल को सिलेक्ट कर लिया क्योंकि दोनों को मुझे मार्ज करना है। उसके बाद क्या करना है आपको, यहाँ पर ए वाला आइकन के ऊपर क्लिक करना है। मैं आप लोग को दिखा रहा हूँ, देखो यहाँ पर आपको ए वाला आइकन के ऊपर क्लिक करना है, यहाँ पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको देखो यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है मार्ज सेल्स, क्लियर ना। आपको मार्ज सेल्स वाला सेक्शन पे क्लिक करना है। देखो मैंने मार्ज सेल्स वाला सेक्शन पे जैसे ही क्लिक कर दिया मेरा मार्ज हो चुका है। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ देखो मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ, देखो अभी आपको लाइनिंग भी नहीं दिखाई दे रहा है ठीक से, समझ गया ना। देखो यहाँ पर आपका पूरा लाइन गायब हो चुका है, लेकिन लाइन गायब नहीं हुआ है, ये Mobile फ़ोन की वजह से ऐसा दिखाई दे रहा है। अगर आप जूम अप करके देखोगे तो आपको पूरा लाइनिंग अच्छी तरीके से दिखाई देगा। तो आपको टेंशन करने की जरूरत नहीं है। मैं सबसे पहले इन दोनों सेल्स को भी मार्ज कर लेता हूँ, उसके बाद आपको कंप्लीट डिटेल्स दिखाता हूँ। देखो इस सेल्स के ऊपर डबल क्लिक किया, उसके बाद दोनों लाइन को सिलेक्ट कर लिया। उसके बाद यहाँ पर मैं ए वाला आइकन के ऊपर क्लिक कर रहा हूँ। यहाँ पर क्लिक कर लेने के बाद यहाँ से मैं मार्ज सेल्स वाला सेक्शन पे क्लिक कर रहा हूँ। देखो मार्ज हो चुका है। अब मैं आप लोगों को प्रूफ दिखा रहा हूँ। प्रूफ दिखाने से पहले मैं यहाँ पर एक बार क्लिक कर रहा हूँ, ठीक है ना। देखो यहाँ पर क्लिक कर दिया, अभी मेरा राइट हो चुका है। अब मैं इसको जूम करके आप लोगों को दिखा रहा हूँ। देखो देखो लाइनिंग दिखाई दे रहा है ना अच्छे तरीके से। तो इसी तरह से आपका लाइनिंग शो करेगा, इसके लिए टेंशन करने की ज़रूरत नहीं है। तो इसी तरह से आपको table भी डिजाइन करना है। आशा करता हूं कि आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन अच्छे से पता चल चुका है। अब मैं आप लोग को इसको सेव करके दिखाऊंगा कि पीडीएफ में सेव करने के बाद कैसे दिखाई देता है। तो मैं सबसे पहले यहाँ पर शेयर वाला सेक्शन पर क्लिक कर रहा हूँ। यहाँ पर क्लिक कर लेने के बाद देखो यहाँ पर नीचे एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है शेयर एज अटैचमेंट। तो मैं शेयर एज अटैचमेंट वाला सेक्शन पे क्लिक कर रहा हूँ। उसके बाद यहाँ पर ये वाला पीडीएफ वाला सेक्शन पे क्लिक कर रहा हूँ। पीडीएफ वाला सेक्शन पे क्लिक कर दिया। उसके बाद गेटिंग फाइल रेडी दिखाई दे रहा है, मतलब मेरा फाइल रेडी हो चुका है। उसके बाद देखो पीडीएफ रीडर बहुत सारे एप्लीकेशन निकल के आ चुका है। तो मैं ये वाला एप्लीकेशन को चूज करूंगा, आपको जो वाला अच्छा लगता है आप चूज कर लेना। उसके बाद देखो इसके ऊपर जैसे ही क्लिक कर दिया तो मेरा पीडीएफ में रेडी हो चुका है। एंड देखो यहाँ पर एक भी लाइनिंग मिसिंग नहीं है और अच्छी तरीके से यहाँ पर मेरा table बन के तैयार हो चुका है। तो इसी प्रोसेस को अप्लाई करके आपको भी एक अच्छा डिजाइन का table बनाना है। अब मान लो कि आपको एक साथ में तीन चार सेल्स को मार्ज करना है, तो तीन चार सेल्स को एक साथ में सिलेक्ट कर लेना, जितना को मार्ज करना उतना को सिलेक्ट कर लेना। उसके बाद मार्ज सेल्स वाला सेक्शन पे जैसे क्लिक करोगे आपका मार्ज हो जाएगा। तो यही था कुछ जानकारी table डिजाइन का, मैं आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन अच्छे से बता चुका हूं। अगर आपको इस वीडियो को देखने के बाद मदद मिल चुकी है तो इस वीडियो को जरूर एक लाइक कर देना। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल की घंटे को दबा देना, ताकि हमारे लेटेस्ट वीडियो आपके सामने सबसे पहले पहुंचे। मिलते हैं इसी तरह के हेल्पफुल एंड कमाल के वीडियो में, तब तक के लिए it's good bye from me, be good to good celebrity will follow.